नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर हम बात करेंगे इंडिया, चाइना और रशिया के बीच में जो एक ट्रायंगल है, जिसमें रशिया एक बैलेंसिंग रोल प्ले कर सकता है, उसके बारे में। आप इस आर्टिकल को जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से जोड़ सकते हैं। शुरुआत करते हैं। देखिए, इंडिया और रशिया के बीच में जो ट्रेड के बारे में बातें चल रही हैं, उसके इतर रशिया, इंडिया और चाइना के रिलेशंस को बैलेंस भी कर सकता है। रशिया, इंडिया और चाइना का जो ट्रायंगल है, उसमें अब एक चीज़ की स्वीकृति देखने को मिल रही है कि तीन के तीनों देश यूरेशिया के फ्यूचर को लेकर जो एक शेयर्ड विजन है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट कर रहे हैं। एट द सेम टाइम पर्दे के पीछे जो उनकी चिंताएं हैं वो भी दिखती हैं। सभी एक दूसरे से सावधान भी रहना चाहते हैं। यूएस और चाइना के बीच में जो ट्रेड वॉर है वो कहीं ना कहीं चाइना की स्थिति को और मजबूत कर रहा है कि वो अमेरिकन प्रेजेंस को काउंटर करते हुए अपनी स्थिति को यूरेशिया में और बेहतर करे। इस लिहाज से जो रशिया है वो यहाँ पर बैलेंस क्रिएट करने का काम कर सकता है और अगर चाइना अपने आप को इसी तरीके से एसर्ट करता रहा तो जो एग्जिस्टिंग बैलेंस ऑफ पावर है उसके लिए भी ये चिंता की बात होगी। देखिए, वैसे तो रशिया और इंडिया दोनों को ही जो स्टेटस को बना हुआ है उससे फायदा मिला है, दोनों एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रहे हैं, जियोपॉलिटिकल कोऑर्डिनेशन भी दोनों में देखने को मिल रहा है, लेकिन दो में से कोई भी देश ऐसा नहीं चाहेगा कि वो चाइना के गैलोपिंग रीजनल एम्बिशंस का शिकार बने। चाइना बहुत तेजी से पूरे रीजन में अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। इंडिया दूसरी ओर काफ़ी चिंतित है क्योंकि रशिया की डिपेंडेंसी चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। At the same time Russia भी ऐसा नहीं चाहेगा कि चाइना और इंडिया के बीच के जो संबंध हैं वो बहुत ज़्यादा खराब हों, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ेगा रशिया को इन दोनों के रिलेशंस को बैलेंस करने के लिए। इसीलिए सबसे अच्छा तो यही होगा कि ये तीनों देश आपस में कोऑर्डिनेट करते रहें। इनफैक्ट रशिया और इंडिया को तो एटलीस्ट कोऑपरेट करते ही रहना चाहिए, जहां पर ये नंबर ऑफ एरियाज में आज कोऑपरेट कर भी रहे हैं। तो इंडिया रशिया का कोऑपरेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। 2017 में जो बायलैटरल इकोनॉमिक टर्नआउट था उसमें 22% की बढ़ोतरी देखने को मिली, जो कि उसके पिछले साल की अपेक्षा जो कि 17% था काफ़ी ज़्यादा है। 2025 तक दोनों के बीच में जो ट्रेड है उसकी उम्मीद यह है कि वो 30 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा। तो यहां पर आप एक पहला इकोनॉमिक कोऑपरेशन देख सकते हैं। दूसरी बात कि अभी कुछ सालों पहले रशिया के एक ऑयल जाइंट रोसनेफ्ट ने 12.9 बिलियन का इन्वेस्टमेंट किया इंडिया के second largest private oil refinery Essar oil में। इसके बाद ये उस साल का बिगेस्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट था।
जो काफ़ी लंबे समय से फ़ायदा पहुंचा रहा है इंडिया को भी। रशिया फिजिबिलिटी पर स्टडी कर रहा है Nagpur Secunderabad high speed rail पर कि क्या वहां काम किया जा सकता है। एट द सेम टाइम वो एनर्जी एंड ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट्स पर भी विचार कर रहे हैं जो वो इंडिया में कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं। चौथा पॉइंट, फरवरी 2012 में सिबूर और रिलायंस इंडस्ट्रीज आपस में एक ज्वाइंट वेंचर ऑप्ट करते हैं, जिसके तहत Reliance Sibur elastomers private limited को जमनागर गुजरात में स्टैब्लिश किया गया। देखिए, ये इसके बाद रीजन का पहला ब्यूटिल रबर हैलोजिनेशन प्लांट बन जाएगा, जो कि आने वाले समय में ऑपरेशनल होगा। इसकी कैपेसिटी 120 KTPA kiloton per annum से, ये तो बात हम कर रहे हैं ब्यूटिल रबर की, और 60 KTPA halogenated butyl rubber की रबर की जो कैपेसिटी होगी वो इस प्लांट की होगी। अब देखिए, ये ब्यूटिल रबर या फिर हैलोजिनेटेड ब्यूटिल रबर क्या होता है, इसका इस्तेमाल गोंद की तरह भी किया जाता है। और आपने देखा होगा टायर के अंदर जो ट्यूब होता है जो काफी नरम होता है वो ब्यूटिल रबर से ही बनाया जाता है। ब्यूटिल रबर या फिर जो हैलोजिनेटेड ब्यूटिल रबर है उसका इस्तेमाल मेजरली टायर की ट्यूब्स बनाने में किया जाता है, और भी कई तरीके के इसके इस्तेमाल होते हैं। तो उनका प्रोडक्शन काफ़ी वाइड स्केल पर करने का प्रयास किया जा रहा है। जो मॉस्को है वो एक की रोल प्ले करना चाहता है, और इसी दिशा में उन्होंने इंडिया की जो मेंबरशिप थी उसको शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में बेट भी किया था कि इंडिया को एससीओ की मेंबरशिप मिलनी चाहिए, जिससे कि चाइना के डोमिनेंस कहीं ना कहीं उस ऑर्गेनाइजेशन में थोड़ी कम जरूर हुई है। डिफेंस के फील्ड में भी दोनों देश आपस में कोऑपरेट कर रहे हैं। रशिया लार्जेस्ट आर्म सप्लायर बना हुआ है, one of the largest arm arm supplier है रशिया इंडिया के लिए। और अभी दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट भी साइन किया गया है कि दोनों जो यूएस का countering America's adversaries through sanctions act है काटसा, उसको अवॉइड करने के लिए दोनों के बीच में जो डिफेंस डील्स होंगी वो दोनों एक दूसरे की करेंसी में कर लिया करेंगे, डॉलर को अवॉइड कर दिया जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा कोऑपरेशन है दोनों देशों के बीच में। इस साल के ये जो लास्ट ईयर था उसके अक्टूबर महीने में रशिया और इंडिया ने 5 बिलियन का एक एग्रीमेंट साइन किया S four hundred air defence system के लिए। ठीक है, ये डील साइन की गई। ये एक एग्रीमेंट का पार्ट था जिसमें इंडिया रशिया ने मसौदा तैयार किया है कि 10 बिलियन तक की डिफेंस डील साइन की जाएगी। इसके इतर कामोव के 226T हेलीकॉप्टर्स के परचेज की भी बात है, प्रोडक्शन की, ज्वाइंट प्रोडक्शन की बात भी चल रही है। इसके इतर चार एडमिरल ग्रिगोरोविक क्लास फ्रिगेट्स, देखिए जो फ्रिगेट्स होते हैं वो वॉरशिप्स होते हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है कई बार बड़े वॉरशिप्स को प्रोटेक्ट करने के लिए भी और फ्रंट्स पर लड़ाइयां लड़ने के लिए भी, तो उनको भी प्रोड्यूस करने की बात चल रही है। इसके लिए एक, इसके इतर एक ज्वाइंट वेंचर अमेठी में उत्तर प्रदेश में स्टैब्लिश किया जाएगा, जिसके जरिए A K two zero three rifles तैयार किए जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर हम देख रहे हैं कि काफ़ी वाइड स्केल पर कोऑपरेशन डिफेंस के फील्ड में दोनों देशों के बीच में चल रहा है। कुछ और भी डील्स हैं जो कि अंडरवे हैं, जैसे कि India S U thirty M K I अभी परचेस करने वाला है। इसके इतर 21 मिग 29 फाइटर्स भी परचेस करने का प्लान बनाया जा रहा है। साथ ही साथ जो रशिया है वो इंडिया का जो प्रोजेक्ट 75 है इंडियन नेवी का और इंडियन एयरफोर्स का जो कॉन्ट्रैक्ट है 114 फाइटर जेट्स के लिए, उसके भी, उसके लिए भी कंट्रीब्यूट करने की कोशिश कर रहा है। तो डिफेंस के फील्ड में दोनों देशों का कोऑपरेशन काफ़ी बेहतर और अच्छा है। चाइना फैक्टर की बात करते हैं। देखिए, आवश्यकता ये है कि रशिया और इंडिया के बीच में जो कोऑपरेशन है वो बिल्डअप हो, बढ़े, लेकिन चाइना सेंटर में आता है। रशिया चाहेगा कि चाइना के साथ उसके संबंध अच्छे रहें, कारण कई सारे हैं। चाइना की जीडीपी इंडिया से चार गुना ज़्यादा बड़ी है। चाइना की जो डिफेंस स्पेंडिंग है वो भी इंडिया से तीन गुना ज़्यादा बड़ी है। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो इंडिया और चाइना के बीच में जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हैं वो कई बार तलखी भरे हो जाते हैं, स्टैंड ऑफ भी देखने को मिलता है। इस स्थिति में रशिया चाहेगा कि दोनों के बीच में बैलेंस बना रहे और वो चाइना के साथ भी अपने संबंध स्थापित करके उसका फायदा उठा सके। रशिया का जो रिलेशन इंडिया के साथ है वो परंपराओं पर आधारित है। सोवियत यूनियन के समय से ही इंडिया के संबंध बहुत अच्छे रहे थे, उसी चीज़ को इंडिया आज भी फॉलो करने का प्रयास करता है। At the same time India चाहता है कि वो अपने रिलेशंस को डाइवर्सिफाई करे और वो यहाँ पर अच्छी तरीके से जो अदर कंट्रीज के साथ रिलेशंस हैं उनके साथ ही साथ रशिया के साथ अपने रिलेशंस को भी बैलेंस कर पाए। 1971 में इंडिया ने रशिया के साथ, या उस समय जो यूएसएसआर हुआ करता था, सोवियत यूनियन हुआ करता था, उसके साथ ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन करी थी, treaty of friendship and cooperation. और इसका उद्देश्य ये था क्योंकि उस समय चाइना और यूएसए एक दूसरे के नज़दीक जा रहे थे। वैसे तो इनिशियली चाइना यूएसएसआर के खेमे में था, लेकिन बाद में उन्होंने अपने संबंध यूएसए के साथ बढ़ाने शुरू कर दिए थे। उसी चीज़ को काउंटर करने के लिए यूएसएसआर ने इंडिया का साथ देना शुरू कर दिया था और उसी चीज़ को आधार बनाकर आज भी रशिया अपनी फॉरेन पॉलिसी फ्रेम करता है। रशिया ये जानता है कि इंडिया अपने रिलेशंस को डाइवर्सिफाई करना चाहता है, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से भी, और अपनी डिसीजन मेकिंग में इंडिपेंडेंस मेंटेन करना चाहता है। That's why अगर इंडिया यूएसए के साथ अपने संबंधों को बढ़ा रहा है तो रशिया के साथ इंडिया के संबंध बहुत ज़्यादा डाउनग्रेड नहीं होंगे, क्योंकि देखिए अभी यूएस के जो सैंक्शंस हैं उसको बाईपास करते हुए दोनों देशों ने प्लान किया है कि वो एक दूसरे की करेंसी में ट्रेड कर लेंगे। स्टिल इंडिया उम्मीद कर रहा है कि व्हाइट हाउस यानी कि यूएसए इंडिया को एक वेवर दे देगा ताकि इंडिया रशिया के साथ जो डिफेंस डील है वो उसे आसानी से कर सके। इंडिया इस बात को एक्नॉलेज करता है कि वो जो यूएसए का सपोर्ट है वो बहुत ज़रूरी है यूएनएससी में इंडिया की परमानेंट सीट के लिए। इंडिया ये भी चाहता है कि जो पाकिस्तान और यूएसए के बीच के रिलेशंस में तलखी आई है इंडिया उसका फ़ायदा उठा सके।
ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के इस इन्हीं प्रयासों की वजह से या फिर इसी न्यूट्रलिटी की वजह से इंडिया कश्मीर में खुद को सख्ती के साथ रख भी पाया है और हमने अभी कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को भी एलिमिनेट किया इसी आश्वासन के साथ कि हमें ग्लोबल लेवल पे प्रेशर फेस नहीं करना पड़ेगा, स्पेसिफिकली यूएसए का। तो कंक्लूजन में ये बात कही जा रही है, हालांकि रशिया इस बात को एक्नॉलेज करता है कि उसकी डिपेंडेंसी चाइना के ऊपर बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है, बट वो इस बात को भी एक्सेप्ट करता है कि जो प्रेजेंट बैलेंस ऑफ पावर है यूरेशिया में उसको खतरा है चाइना के डोमिनेंस की वजह से। जैसे कि रशिया खुद को बहुत ज़्यादा असर्टिव रखता है यूरोप में, लेकिन एशिया में या फिर यूरेशिया के इस रीजन में रशिया खुद को एक लिमिट से ज़्यादा असर्ट नहीं करना चाहता। इनफैक्ट वो एक मध्यस्थता करना चाहते हैं ताकि बैलेंस बना रह सके। लेकिन सच्चाई ये है कि यूरेशिया का बैलेंस ऑफ पावर स्टेक पर है। आवश्यकता ये है कि इंडिया और रशिया एक साथ मिलकर एक शेयर्ड स्ट्रेटजी तैयार करें और ग्रेटर कोऑपरेशन के साथ इस बैलेंस को स्टैब्लिश करें। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहां पर कवर किया। क्वेश्चन आपके लिए मेंस का है, do you think amid the Russia's growing trade links with India, Russia can play a role of balancer in India China relations? Comment करना है आपको इस क्वेश्चन को 200 वर्ड्स में।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.